19 अक्टूबर के बीसीसीआई के प्रेस रिलीज ने ना केवल प्लेयर्स बल्कि women's cricket के फैंस को भी चौंका के रख दिया है। ऐसा क्या हुआ, जानेंगे इस वीडियो में। WPL यानी women's premier league मार्च 2023 में हुए इंडिया की biggest women's franchise tournament women's premier league की अगले सीजन की रिटेंशन लिस्ट अनाउंस हो चुकी है और पांचों टीम्स ने कुल मिलाकर 60 प्लेयर्स को रिटेन किया है, जिनमें से 21 ओवरसीज प्लेयर्स है। और बात रही रिलीज्ड प्लेयर्स की, तो कुल मिलाकर 29 प्लेयर्स को अपने अपने फ्रेंचाइजी ने रिलीज कर दिया है। सबसे पहले बात करेंगे डिफेंडिंग चैंपियंस मुंबई इंडियंस की, जिन्होंने केवल 4 प्लेयर्स को अलविदा कहा और वो है हैदर ग्राहम, नीलम बिष्ट, सोनम यादव और धारा गुज्जर। और मुंबई इंडियंस की तरह ही रनर अप्स दिल्ली कैपिटल्स ने भी अपने कोर टीम में ज़्यादा बदलाव ना कर केवल 3 प्लेयर्स को रिलीज किया है और वो है अपर्णा मॉन्डल, जासिया अख्तर और तारा नॉरिस। अलीसा हेली की टीम यूपी वॉरियर ने 4 प्लेयर्स देविका वैद्य, शबनम इस्माइल, शिवाली शिंदे और सिमरन शेख को रिलीज किया। smriti mandhana की रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर ने वैसे तो अपने सारे स्टार प्लेयर्स को रिटेन कर 7 प्लेयर्स को रिलीज किया है, जिनमें से एक नाम है ऑस्ट्रेलिया की सफल गेंदबाज मेगन शूट का, जिनके रिलीज से फैंस काफी नाखुश है। लेकिन बात की जाए उस टीम की जिसने सबसे ज्यादा प्लेयर्स को रिलीज किया है, तो वो टीम है गुजरात जायंट्स। गुजरात जायंट्स ने अपने 19 मेंबर स्क्वाड्स में से केवल 8 प्लेयर्स को रिटेन कर 11 प्लेयर्स को रिलीज कर दिया है और उनमें से कुछ नाम है एनाबेल सदरलैंड, किम गार्थ और सोफिया डंकली। अब ये पांचों टीम्स कौन से नए प्लेयर्स को पिक करेंगे ये तो हमें आने वाले ऑक्शन में पता चलेगा। तब तक आप हमें बताइए कि आपको कौन से प्लेयर की रिलीज होने से सबसे ज्यादा दुख हुआ।